सब्सक्राइब करें दिक्कत होती है तो आज देखेंगे कैसे बनेगा यह आपका NCRT का करेंगे पर देखेंगे उसके पहले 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 सब्सक्राइब करेंगे पढ़ेंगे पर दिक्कत होती है पहला क्या रहा है कि आफ़ता पीटी से कहता है यह एक साथ साल पहले आई वाज सेवन टाइम्स एज और एज यू जो मेरी एज थी जो मेरी उम्र थी वह तुम्हारे उम्र की साथ गुने थी ठीक है अब से तीन साल के बार आई साल भी त्री टाइम्स एज और एस यू इल भी ठीक है मैं कैसे हो जाओंगा तुम्हारी एज का तीन गुना हो जाओंगा ठीक है तो अच्छा एक बात आप लोग को सब्सक्राइब निकाल लिए किजिए कि कह रहा है कि आफ़ता आफ आफ़ता बाऑ tiny daughter tys下一 वाले है चो बेस पमesyरते कहों हो लिए चाहिए अच्छे को सब्सक्राइब कर देना ख्रेंगब तो तो चाहिए कया पिता है था था निकामा आप आपको considering करनी है आप क्या मानेगी छोटे वाले व्यत्य की एज को consider कर लिए ठीक है छोटे वाल जो व्यत्य है उसकी एज को consider कर लिए कर लेट लेट है लेट लेड़ कर लेटा जो एज संहें हृ अपकर आए कि छोग्साल ह्ग्साथ की एज कर दो 높은 यह तो सफोली सहरा है तो हमें दो variable लेना consider है, जरूरी है, consider करना necessary है, ठीक है, हमने एक variable तो consider कर लिया है, x, किस की age, daughter की age, अब दूसरा variable क्या consider करेंगे, y, let the age of, let the age of aftab, let the age of aftab, y, this goes to y, here, now question करें, कि 7 साल पहले, 7 साल पहले है, anto for aftab की age, व उनकी daughter's weight of aftab 7, दूनों पय साथ साल कम रहा होंगे, now, how to if you invest an age to self, how to do aftab 7, क्या होगी y-7 आफ्ताब की एज उसके डाटर की एज की साथ गुनेंगी तो साथ साल पहले दोनों की एज और फादर की एज दाटर की एज के साथ गुनेंगी तो 7 एक ग्राफ पर दिखानेंगी एको आफ्ताब की एक एक आफ्ताब कर नहीं की एक का फादर करा नहींकी की एक तो आफ्ताब की ऐस की तीन गुनी होगी कितनी गुनी तो आफ्ताब की एज एकोस तो तीन गुनी ओफ डटर की एज एक लिए ना थी टाइमस ओफ डटर की एज ऐसे ही कॉंसेट को क्लियर लेकी चलाएंगे तो असानी से एक्रेशन बन जाए है 3x प्लस 9 इकोस तो y प्लस 3 अब यहां पर लेकिए 3x माइनस का y इकोस तो 3 3 माइनस का 9 तो 3 x माइनस 2 इकोस तो माइनस 6 एक्रेशन सेकेंड हो गया है तो अब उसमें कह रहा है कि अपना आपना चेक कर लेते हैं कि अजब्रिक इस बसंद में ऐसे बना है कि नहीं यह आपका साइज 3.1 है एक फिर फिर से रिकॉल कर लें ठीक प्लस 42 एकोस तो 0 माइनस 6 एकोस तो 0 इसमें कह रहा है कि यहाँ पर आपको एक्रेशन दिखाए गया है देखिए आपको क्रूशन आपका आपका आपना जोए ठोड़ेंट है पर आपको सुचनए की जरूत नहीं है क्योंकि भी आपने दूसरा भी करके और देंगे भी इसको आप वीडियो पॉस्कर करके कर सकते हैं तो मैंने आपके लिए जो आंसर के अंसर के अंसर को युए इसके टाप कर शेक्षे ौर्ट अब देखते हैं ठीक है ना इन equations को graph पर कैसे दिखाते हैं अब यह देखना है तो उपरवाला marriage के दिरे हैं आप screenshot लेके इसको note कर सकते हैं बाद में note कर लीजिए लिए चली तो graph पर दिखाने के लिए बहुत ही basic से concept होता है आपको class नाज में पढ़ाया गया होगा आउटू आउटू ड्राइन एक्वेशन और ग्राफ पर कैसे दिखाना है आपको तो फिर्स्ट एक्वेशन को लेजिए पहले आपके आपके आपका graph प्लॉट कर लीजिए प्लॉट करते हैं तो आपका measurement एद्धम accurate आता है यहां पर बोर्ड है या फिर जब graph प्लॉट करेंगे तो एक्वेशन आ सकता है अब देखिए यहां पर तो पहले एक्वेशन को हमने उठाया एक्स मानस 7Y इसको यहां भेज देते है ना इसको मानस 42 जब पाउर एक्स इपर टो ज़ीरो जब graph को हम इक्वेशन को solve करके ग्राफ पर दिखाते हैं तो पहले यक्स बराबर 0 लेते हैं y कमान आएगा, फिर y बराबर 0 लेंगे, x कमान आएगा, यह आद रखीगा, चिक है, x बराबर 0 लिए है, तो यहाँ पर 0 रख लिजिए, minus 7y equals to minus 42, minus 7y बराबर minus 42, minus से minus, cancel हो गया, y बराबर 42 गटे, 7 by 7 equals to 6, यानि कि, y की value जब 0 होगी, तो y की value क्या होगी, 6, इस point का आप दिखा लिजे, y की value 0, y की value 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है, यहाँ पर 0, 6 दिखा लिजे इसको, अब y की value को 0 रखिए, और x की value पाइन आट कीजे, जब y की value को 0 रखेंगे, तो यह क्या होगा, x minus 7 into 0 equal to minus 42, है ना, ठीक है, अब x, 0 का 0 हो जाएगा, 7 सा multiply होगा 0 में तो, x equal to minus 42, x equal to क्या गया, minus 42, यहीं की coordinate के हो गए, minus 42 कामा 0, ठीक, अब उसको हम draw करता है, x axis पर, x axis negative कहा होता है, left में, right में का था, positive, left में negative, y axis उपर की तरफ, positive, निचे की तरफ negative, खीक है, इसको आप दिखाएए तो, x equals to minus 42 है, हाया कि बोड की लंबाई इतनी नहीं है, न तो आपके copy की लंबाई नहीं होगी, तो आपको measurement फिक्स कर लेना है, कैसे, let, कि 1 unit में किता डिस्टेंस है, 6 है ना, एक unit में किता डिस्टेंस है, 6 ग, 12, 12, 18, 24, 24, 35, 36, 34, 6, 6, 6, 6, 6, 2, 12, 3, 18, 4, 24, 5, 2, 30, 3, 36, 7, 42, clear, क्योंकि negative axis है, इसले हम negative size ले रहे हैं, इस coordinate को लिखा लीजे, यहां पर आपका, मिरेश कर देए, आपको note करना होगा, वीडियो को pause करते कर देए, नोट कर लीजेगा, अब यहां पर आपका minus 42, 0 आगया, एक point यह, एक point यह, इनको join कर देए, let us join these, two points, these two points are joined by a line, यह दुना line point क्यों हो गए, join हो गए, एक line से, यह line क्या है, इस equation की line, आप इसको दिखा लीजेए, clear, यह दो एक equation का हो गया, अब दूसरे equation का भी similar लीजे होगा, ठीक है, इसको आप खुद कर देए, चलिए, यह के homework में note कर देते हैं, ठीक है, यह आपका homework हो जाएगा, second question इसका देखते है, वीडियो को फॉसरे नोट कर देजिए, अब second question में कहरा है, the coach of a cricket team, a cricket team की coach है, by three bats and six balls, अब देखिए, आपको यह दो objects क्यों दिये होगा, ताकि आप दो variable ले सकें, ठीक है, ठीक ना, let us consider that, let us consider that, अच्छा, question को पढ़ के थोड़ी सिसेंस आगी होगी, न, कि आपको क्या करना है, जैसे, कि the coach of a cricket team, by three balls and, by three bats and six balls for three thousand and nine hundred रुपीज, ठीक, कितनी bats खेदते हैं, three bats और six balls, ठीक, ठीक, तीन bats खेद रहें, छे ball खेद रहें, आपको दो-डो objects दियेगा है, किस लिए, ताकि आप दो variable ले सकेंटे कर पाएं, ठीक, let, let the cost of, let us consider that, let the cost of a cricket, let the cost of one bat, एक बैट का, जो cost है, वो एक्स रुपीज है, कितनी रुपीज है, एक्स रुपीज है, है न, and the cost of one ball, cost of one ball is equals to five rupees, ठीक, अब according to question, कितनी bats थे रहें, three bats, एक बैट का यक्स रुपीज, तीन रुपीज, तीन रुपीज है, ठीक है, और एक बाल का वाई रुपीज, तो six balls का 600 रुपीज, इतना clear चल रहें न, ठीक, good, तो बोल रहें कि इन्म ने, तीन बैट और छे बाल खरीदने के बाद, टोटल 3900 रुपीज पे किया है, एक equation यह बन गया, अच्छा, थोब से इसको sort कर लेते हैं, कुछ common दिख रहा है कैस में, कुछ common दिख रहा है, हाँ, क्या दिख रहा है, three, three यहां भी है, three यहां भी है, three यहां भी है, individually नहीं है, but combined है, ठीक है, x plus, common यहने का मतलब होता है, किसी एक particular number से, बोट साइट, dividing, ठीक, two y, one, three, ठीक है, 39, ठीक है, ठीक है, तो x plus two y equals to 1300, यह अच्छ पर question, पर स्ट माल लेकर है, ठीक, अब second question में कहा रहा है, मैं तो इसी एक second condition में कहा रहा है, कि जो coachman है, c लिखा हो, एकी ladies है, कोई, ठीक है, कहा है, के तीन, इसकी बाद एक बैट और खरीती है, और तीन बॉल और, एक बैट खरीती है, फ़ापल स्ट से, तीन बॉल और खरीती है, जह हमने बैट के क्या होना कोस्ट, कि धुपर स्थाजी गर करें थे ग्हशते होगा थीफ抗 को रही है ृतितन chyba रुपीज कि यहां पर कर घषका भाना है कि अभी यहां नेया है नद्रिफिय और करने लेख निवल घैई आपको मैंध यहीं बना था नो अब press एक के टिशन का फिर सेंग ड्रप कर दे रहा है सेकें आप किजएगा आपके प्रेक्टिस के लिए ठीक है तहां पर देखिए from equation 1 from equation 1 putting x equal to 0 putting x equal to 0 हां ध्यान थे-ब हमें पीपर में फिद यब भी आप solve कर रहें कहीं भी अपको proper method लेकर जाना है since she is buying 3 बैट and six ball so the total cost equals तो इतना दन यह दन वो पूरा आपको प्रपरली लिफना है क्योंकि नम्बर को इसे मिलेगा दोरा लिखे नमर नहीं मिलेगा भले ही सही रहा हो तो आसका कम ही नमर मिलता है एक्षोल से ठीक है फिर्स एक्षोल में आप एक्षिप फटू जिरो कुट कीजिए तो वाइक्षोल थारी फंदेड़ तो इतना क्लियर वाइक पॉर्ट कितना है इतना है इसको बाद देखेंगे कैसे सुल से निकालते हैं अब देखें क्या बनेंगे आपका जीरो कामा सिर्फिटी वीडियो को पॉर्च करके नोट कर लीजेगा अब देखेंगे याँ पर इसको हमें ग्राफ पर दिखाना है इसको दिखाए तो सब्सक्राइब करना पड़ेगा इसको माल लीजे कि एक एक युनिट के विचके डिस्टन्स कितना है हंडेड तू हंडेड त्री हंडेड पॉर हंडेड फाइफ और यह 7 ठीक बोल रहा है कि य की वल्यू क्या है 650 तो मैं वाई उपर दिखाना पड़ेगा ना 1,2,3,4,5 तोड़ा सब्सक्राइब बड़े हो गई पहले यहां आएगा कुछ 0,650 अब यहां पर देखिए sql निगाल लेते हैं putting y कोटो 0 index y कोटो 0 रखिए x प्लस 2 इंटो 0 equals to 1300 x equal to 1300 clear sql लिके अगई 1300 अब यही वाल्यू आप रखिए 13 यानिकी 13 कुछ आगे जाएगा तो given 2,3,4,5,6,7,1,9,10,11,13 clear न यह क्या होगे आपका 1300,0 clear इतनी बार आप देखिए इन दोनों points को join कर दीजे तो points को ऐसे join कर दीजे तो तोड़ा सा नीचे तोड़ा सा और उपर अब यह आपका graph बनगे कौन से लाइन का x plus 2y equals to 1300 फास्ट और फास्ट वाल आपके लिए homework है अगर वीडियो आपको समझ में आ रहा हो जो पढ़ाएगे आपको अच्छे समझ में आ रहा हो तो comment के एक बाद जरूर बताईएगा जो भी question आपको ना आए उसको इपर comment box में दीजेगा आपको इसका अंसर जरूर मिलेगा और वीडियो फसंद आया हो तो please like share and subscribe my channel thank you